नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि Stock Market में कंपनीज में इन्वेस्ट करते समय मैनेजमेंट को एनालाइज करना ज़रूरी क्यों होता है, क्योंकि शेयर प्राइस जब भी किसी कंपनी का गिरता है तो उसके सबसे बड़े दो कारण होते हैं। पहला होता है कि बिजनेस मॉडल ख़राब था कंपनी का, या फिर बिजनेस मॉडल फेलियर हो गया किसी रेगुलेशन, जो रेगुलेटरी चेंज है उसकी वजह से। और दूसरा बड़ा कारण होता है मैनेजमेंट, यानी कि या फिर मैनेजमेंट डिसऑनेस्ट है या फिर मैनेजमेंट इनकॉम्पिटेंट है उस बिजनेस को रन करने के लिए। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह हम पता लगा सकते हैं कि मैनेजमेंट इनकॉम्पिटेंट है या मैनेजमेंट डिसऑनेस्ट है, क्योंकि इसका कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ रेड फ्लैग्स आप ऐसे देख सकते हैं जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि मैनेजमेंट डिसऑनेस्ट या फिर मैनेजमेंट इनकॉम्पिटेंट है इस बिजनेस को रन करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सा वैल्यूएबल कंटेंट मिलता रहेगा जिससे कि आप सीखेंगे कि कैसे बने एक स्मार्ट इन्वेस्टर। तो चलिए सीधा शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। तो किसी भी बिजनेस में इन्वेस्ट करने से पहले हमको बिजनेस मॉडल के साथ साथ ये भी देखना चाहिए कि उसका मैनेजमेंट कैसा है, क्योंकि मैनेजमेंट जो है वो मेन ड्राइवर है बिजनेस का। तो अगर ड्राइवर ही ख़राब होगा तो गाड़ी यानी कि कंपनी जितनी मर्जी अच्छी हो उसको वो अच्छे से रन नहीं कर पाएगा। तो इसलिए मैनेजमेंट को एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जैसा कि मैंने बोला इसका कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ रेड फ्लैग्स हैं जो आप कंपनी के Annual Report, कंपनी के फाइनेंशियल्स पढ़ के आप देख सकते हैं, जिससे कि आपको समझ आएगा कि हाँ भी कंपनी के मैनेजमेंट में कोई ना कोई गड़बड़ है। और अगर आपको Annual Report और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ना नहीं आता तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा जिसपे मैंने एक Annual Report और फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि बैलेंस शीट, इनकम स्टेटमेंट और कैश फ्लो स्टेटमेंट तीनों पे वीडियो बनाई है, जिसको कि आप जाके देख सकते हैं कि और आपको खुद समझ आएगा कि किस तरह से आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और Annual Report को पढ़ सकते हैं और किस तरह से उनमें अगर कोई रेड फ्लैग आपको दिखे तो आप उस कंपनी में इन्वेस्ट करने से बच सकते हैं। तो चलिए उससे पहले ये जान लेते हैं हम कि मैनेजमेंट ऐसा करेगा क्यों, क्योंकि आपके दिमाग में चल रहा होगा कि अगर मैनेजमेंट किसी कंपनी को रन कर रहा है तो मैनेजमेंट कुछ ऐसा क्यों करेगा कि कंपनी का शेयर प्राइस और उस कंपनी का जो आ, जो बिजनेस है वो इम्पैक्ट हो इन फ्यूचर। तो हम जान लेते हैं कुछ ऐसे कारण कि मैनेजमेंट ऐसा क्यों कर सकता है और क्या रीज़न होते हैं कि मैनेजमेंट स्टॉक प्राइस को मैनिपुलेट करने के लिए गलत फाइनेंशियल शो करता है। सबसे पहला कारण है जिसकी वजह से मैनेजमेंट अपनी बुक्स को कुक कर सकता है, यानी कि अकाउंटिंग गेम खेल सकता है और ख़राब फाइनेंशियल्स या गलत मिसलीडिंग फाइनेंशियल शो करता कर सकता है, वो ये है कि अगर मैनेजमेंट ने कोई ग्रोथ गाइडेंस दिया और उतना ग्रोथ नहीं हुआ तो उस सिचुएशन में कई बार मैनेजमेंट अकाउंटिंग ट्रिक्स खेल के अर्निंग को गलत तरीके से मैनिपुलेट करके ज़्यादा शो करने की कोशिश करता है और इस इससे एक साइकिल शुरू हो जाता है। क्योंकि अगर कंपनी ने एक साल गलत अर्निंग शो करी है तो अगले साल उससे ज़्यादा ग्रो करने के लिए और गलत अर्निंग शो करनी पड़ेगी और इससे ये साइकिल चलता रहता है। और जब जाके ये साइकिल ख़त्म होता है उस समय कंपनी का fraud बाहर आता है और स्टॉक प्राइस बुरे तरीके से पिटाई हो जाती है कंपनी के स्टॉक प्राइस की।
और जो दूसरा बड़ा कारण है वो ये है कि अगर मैनेजमेंट की जो सैलरीज है वो कंपनी की परफॉर्मेंस से लिंक्ड है, तो अगर कंपनी की जितनी वो ज़्यादा परफॉर्मेंस दिखाएंगे उतनी उनको सैलरी या बोनसेस मिलेंगे। तो वो भी एक कारण हो सकता है कि अगर मैंने इन फ्यूचर मैनेजमेंट जो है वो गलत फाइनेंशियल्स और मिसलीडिंग फाइनेंशियल्स दिखा सकता है। और तीसरा जो बड़ा कारण है वो ये है कि अगर कंपनी को, कंपनी के जो मैनेजमेंट है उसको कुछ ईसॉप्स यानी कि ऑप्शंस मिले हैं कंपनी की तरफ से, और जब वो एक्सरसाइज करना चाहते हैं, जो टॉप मैनेजमेंट के लोग हैं अपने शेयर्स जो उनको ऑप्शंस के तौर पे मिले हैं वो बेच के प्रॉफिट लेना चाहते हैं, तो उस समय अगर शेयर प्राइस ज़्यादा होगा तो उनका तभी फायदा होगा। तो शेयर प्राइस ज़्यादा कब होगा? जब कंपनी अर्निंग ज़्यादा दिखाएगी। तो उस सिचुएशन में भी कंपनी जो है उसकी कंपनी के मैनेजमेंट जो है अपनी फाइनेंशियल जो बुक्स है उनको मैनिपुलेट कर सकती है। और चौथा कारण हो सकता है कि अगर इन कंपनी मार्केट में आना चाहती है इक्विटी रेज करने के लिए, यानी कि अगर कंपनी फ्यूचर में ग्रो करने के लिए मार्केट से और एडिशनल शेयर इशू करके मार्केट में इक्विटी रेज करना चाहती है, तो उस सिचुएशन में भी अगर शेयर प्राइस ज़्यादा होगा तो कंपनी ज़्यादा पैसा रे, पैसा रेज कर पाएगी। तो उस सिचुएशन में भी अगर शेयर प्राइस हाई होगा तो कंपनी को फ़ायदा मिलेगा। तो ये थे कुछ कारण जिसकी वजह से मैनेजमेंट और कंपनीज अपनी जो बुक्स है उनको कुक करती है और गलत और मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन शेयर होल्डर्स को देती है। तो अब हम इसके बाद जान लेते हैं कि क्या ऐसे रेड फ्लैग्स है जो हम देख सकते हैं कंपनी के Annual Report और उसके फाइनेंशियल्स से, जिससे कि हम ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करने से बच सकते हैं। तो सबसे पहला रेड फ्लैग आपको ऑडिटर रिपोर्ट या फिर रेजिग्नेशन ऑफ ऑडिटर से मिल सकता है। तो ऑडिटर रिपोर्ट जनरली आपको Annual Report में मिल जाती है, जिसमें कि कुछ भी अगर मैनेजमेंट ने गड़बड़ की है अपने फाइनेंशियल्स के साथ, कुछ भी छेड़छाड़ किया है, तो जनरली ऑडिटर उसे उस रिपोर्ट में मेंशन जरूर करता है। यानी कि अगर मैनेजमेंट रेवेन्यू गलत तरीके से रिकॉर्ड कर रही है या फिर डेप्रिसिएशन को गलत तरीके से रिकॉर्ड कर रही है, तो जनरली उसको ऑडिटर उस रिपोर्ट में मेंशन जरूर करेगा। तो अगर आपको ये सब चीज़ें दिख रही हैं ऑडिटर ऑडिटर्स रिपोर्ट में कि उन्होंने बताया कि मैनेजमेंट ने रेवेन्यू रिकॉर्डिंग टू सून या कुछ ऐसा, तो आपको उसका फर्दर एनालिसिस ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अगर मैनेजमेंट रेवेन्यू जल्दी रिकॉर्ड कर रही है किसी भी कस्टमर से, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, कंपनी के डेटर्स या और अकाउंट रिसीवेबल्स जो होते हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ जाएंगे। तो जब भी आपको कंपनी के जो बैलेंस शीट है उसमें अकाउंट रिसीवेबल्स और डेटर्स जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ते दिखें इन रिलेशन टू कंपनी का जो रेवेन्यू है, तो उस सिचुएशन में आपको सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि ये एक पोटेंशियल केस ऑफ मैनिपुलेशन हो सकता है। और उसके अलावा अगर आपको ये दिखे कि किसी कंपनी के ऑडिटर ने रिज़ाइन किया या फिर पास्ट में दो तीन ऑडिटर्स ने दो तीन सालों में रिज़ाइन किया, तो वो भी एक बहुत ख़राब साइन है, बहुत बड़ा रेड फ्लैग है, क्योंकि हो सकता है कि मैनेजमेंट जो है वो ऑडिटर को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दे रही फाइनेंशियल्स के रिलेटेड और मैनेजमेंट उसको फोर्स कर रही है खराब गलत रिपोर्ट तैयार करने को, तो और उस सिचुएशन में ऑडिटर जो है उसने रेजिग्नेशन दे दिया है। तो अगर आपको एक तो ऑडिटर का लगातार रेजिग्नेशन दिखे और वो भी अगर बड़े ऑडिटर का रेजिग्नेशन हो, तो आपको वहाँ पे और ज़्यादा सतर्क हो जाना चाहिए।
तो दूसरा रेड फ्लैग जो हमें देखना है वो ये है कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस। तो किसी भी कंपनी की जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस है वो भी आपको जनरली उसकी Annual Report में मिल जाएंगी नोट्स टू स्टेटमेंट्स के अंडर। तो इसमें होता क्या है कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस में कंपनी ने जितनी भी सैलरी और रेंट या बोनस या कोई भी डिविडेंड जो अपने डायरेक्टर्स और प्रमोटर्स को पे किया है, या फिर सब्सिडरी को कोई लोन दिया, या फिर सब्सिडरी से कोई प्रोडक्ट खरीदा या फिर सब्सिडरी को अपने को कोई प्रोडक्ट बेचा है, तो उस सब का लेन देन इसमें रिकॉर्डेड होता है। तो अगर किसी भी कंपनी की बहुत ज़्यादा सब्सिडरीज हैं और उसके साथ बहुत ज़्यादा लेन देन है उस कंपनी का, तो उस सिचुएशन में भी आपको या तो बहुत अच्छी एनालिसिस करनी होगी कि लेन देन बहुत सिग्निफिकेंट ना हो, या फिर अगर सिग्निफिकेंट लेन देन है तो आपको उस कंपनी से दूर ही रहना में आपकी भलाई होगी, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में भी कंपनी के लिए जो मैनिपुलेटिव टास्क है उसको करना ईजी हो जाता है जितनी ज़्यादा उसकी सब्सिडरीज हो, क्योंकि वो अपने जो उनकी लेयर्स हैं और वो बढ़ जाती हैं जो ट्रांजैक्शंस है वो उसको मैनिपुलेट करने की, क्योंकि वो ख़राब तरीके से रेवेन्यू रिकॉर्ड कर सकती है अपनी सब्सिडरी के साथ। खरा हो सकता है उसने कोई सेल की है या सेल नहीं किया, तब भी वो उसमें रिकॉर्ड कर सकती है। तो जब भी आपको किसी कंपनी की बहुत ज़्यादा रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस दिखें अपनी सब्सिडरी के साथ और अपने डायरेक्टर्स के साथ, उस सिचुएशन में आपको उस कंपनी को अवॉइड करना ही बेहतर होगा। तो पॉइंट नंबर थ्री जो हमें देखना चाहिए वो ये है कि check for remuneration and salaries paid to the managers. इसकी डिटेल भी हमें कंपनी के जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस हैं उनमें मिल जाएगी। और हमें देखना यह है कि कंपनी के जो मैनेजर्स और प्रमोटर्स का जो उनको सैलरी पे की जा रही है वो कंपनी के नेट प्रॉफिट के कंपैरिजन में कितनी है। अब इसका कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं है कि ज़्यादा कितनी है और कम कितनी होती है, लेकिन फिर भी अगर ये नेट प्रॉफिट के दस परसेंट से ज़्यादा है तो मतलब कि आपको सतर्क हो जाना चाहिए और ये एक रेड फ्लैग हो सकता है। तो सपोज अगर कि कंपनी दस सौ, सौ करोड़ रुपए कमा रही है और उसके मैनेजर बीस करोड़ सैलरी ले रहे हैं तो वो एक रेड फ्लैग है। वहीं अगर एक कंपनी हज़ार करोड़ कमा रही है और उसके मैनेजर्स अगर पचास करोड़ की भी सैलरी ले रहे हैं तो वो एक आप कहेंगे कि एक रीजनेबल रेम्यूनरेशन है मैनेजर्स के लिए, क्योंकि वो कंपनी को हज़ार करोड़ का प्रॉफिट भी बना के दे रहे हैं, उसके बाद ही वो पचास करोड़ की सैलरी ले रहे हैं। तो इस इस तरह से आपको देखना है। और उसके साथ साथ आपको एक और चीज़ ये देखनी है कि अगर कंपनी की सेल्स और कंपनी के प्रॉफिट्स पिछले कुछ सालों में गिर रहे हैं और साथ ही साथ मैनेजमेंट की जो सैलरीज है वो बढ़ रही हैं, तो वो भी एक बड़ा रेड फ्लैग है, क्योंकि अगर मैनेजमेंट अपना काम ही नहीं कर पा रहा है जो उसको दिया गया है, यानी कि सेल्स और प्रॉफिट ग्रो करने का, तो मैनेजमेंट सैलरीज किस बात के लिए बढ़ा रहा है अपनी। तो ये दो चीज़ें आपको देखनी बहुत ज़रूरी हैं, इससे भी आपको पता चलेगा कि मैनेजमेंट ऑनेस्ट है कि नहीं है। तो पॉइंट नंबर फोर जो हमें देखना चाहिए वो ये है कि check total debt in relation to equity. तो कभी भी एक जो डिसऑनेस्ट मैनेजमेंट है वो एक कंपनी को डेट फ्री तरीके से नहीं रन करेगा और डेट वो हमेशा लेके रखेगा और उसके साथ ही साथ कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो ये दो पॉइंट यानी कि डेट, टोटल डेट और रिटर्न ऑन इक्विटी, ये भी हमें देखना चाहिए। इससे भी हमें काफ़ी कुछ पता चलता है कि मैनेजमेंट ऑनेस्ट है कि नहीं है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि एक जो जिस कंपनी ने डेट ले लिया है, जिस मैनेजमेंट ने डेट ले लिया है वो डिसऑनेस्ट ही है, लेकिन आपको ये देखना है कि जो टोटल डेट लिया है वो इक्विटी के रिलेशन में कितना है और कंपनी जितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमा पा रही है उसके रिलेशन में वो टोटल डेट कितना है। और साथ ही साथ अगर वो कंपनी ने डेट लिया है वो किस पर्पस के लिए लिया है वो भी बहुत ज़रूरी है। अगर कोई केपेक्स करने के लिए लिया है तो वो रीजनेबल है, अगर कोई इन फ्यूचर मार्केटिंग करने के लिए या प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए लिया है तो वो सब रीजनेबल है। वहीं अगर मैनेजमेंट ने कोई क्लियर पर्पस नहीं स्टेट किया कि उस वो डेट क्यों लिया है मैनेजमेंट ने, तो वो एक बड़ा रेड फ्लैग हो सकता है। तो पॉइंट नंबर फाइव में ये देखना चाहिए कि कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी कितना है, क्योंकि अगर कोई मैनेजमेंट डिसऑनेस्ट है वो लंबे समय के लिए अच्छे रिटर्न ऑन इक्विटी के साथ कंपनी को रन नहीं कर सकता, यानी कि वो जो शेयर होल्डर का कैपिटल है उस पर अच्छा रिटर्न नहीं बना सकता लंबे समय के लिए। तो अगर तीन से पाँच साल का अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी किसी कंपनी का देखेंगे और अगर वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल यानी कि दस बारह पंद्रह परसेंट से कम है तो यानी कि वो मैनेजमेंट अच्छा नहीं है। और अगर वो बिजनेस ही मॉडल ही ऐसा है कि जिसमें ज़्यादा रिटर्न नहीं बना सकते तो वो डिफरेंट थिंग है। लेकिन अगर कोई आईटी सर्विसेज में या फिर कोई कंज्यूमर गुड में या फिर आ, से किसी फार्मा कंपनी में अगर कोई कंपनी पंद्रह परसेंट या बारह परसेंट से कम का रिटर्न ऑन इक्विटी जनरेट कर रही है तो हो सकता है कि उसका मैनेजमेंट ऑनेस्ट ना हो। क्योंकि होता क्या है कि रिटर्न ऑन इक्विटी का इससे क्या कनेक्शन ये है कि अगर इन फ्यूचर सॉरी सपोज कि कोई मैनेजमेंट केपेक्स करने जा रहा है तो उसमें मैनेजमेंट अगर वो केपेक्स का सौ करोड़ लगेगा तो मैनेजमेंट कहेगा कि तुम 150 करोड़ का बिल बनाओ, 50 करोड़ हमारे घर पे आएगा, और उसकी वजह से क्या होगा कि एसेट जो है वो इन्फ्लेट हो जाएगा, जो प्लांट की वैल्यू है या जो भी मशीनरी की वैल्यू है वो इन्फ्लेट दिखेगी बुक्स पे, उसकी वजह से बुक वैल्यू कंपनी की बढ़ जाएगी। तो जो सौ रुपये का बुक वैल्यू होना था वो डेढ़ सौ का हो जाएगा। तो जो सौ रुपये पे बीस पर, अगर बीस परसेंट का प्रॉफिट करना था कंपनी ने तो अब वो डेढ़ सौ रुपये पे बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा, यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो जहाँ बीस परसेंट की होनी थी वहाँ वो अब बारह चौदह परसेंट की हो जाएगी। तो इसलिए जब भी किसी कंपनी का आपको रिटर्न ऑन इक्विटी लगातार कम दिखे तो उस कंपनी में भी आपको देखना चाहिए कि क्या मैनेजमेंट ऑनेस्ट है कि नहीं है। तो छठवां पॉइंट जो हमें देखना चाहिए वो ये है कि read past annual report and quarter reports and figure out that whether management has delivered what they said और नो। तो मैनेजमेंट ने पास्ट में जितनी भी Annual Report और क्वार्टरली रिपोर्ट में जो भी गाइडेंस दी है फ्यूचर के लिए, चाहे वो सेल्स को सेल्स के रिलेटेड हो, चाहे वो प्रॉफिट्स के रिलेटेड हो, या फिर केपेक्स जो कंपनी करने वाली है या फिर कंपनी जो प्रोडक्ट लॉन्च करने वाली है, वो सब आपको देखना है। और इसमें केपेक्स और प्रोडक्ट लॉन्च और इस तरह की चीज़ें आपको ज़्यादा देखनी है, क्योंकि अर्निंग और सेल्स ग्रोथ को आप एक बार साइड कर दीजिए। आपको ये देखना है कि कंपनी ने अगर बोला है कि कंपनी तीन साल बाद अपनी कैपेसिटी डबल करेगी तो क्या कंपनी ने वो किया। अगर कंपनी ने बोला कि अगले साल वो पांच प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहती है तो क्या कंपनी ने वो किया। उसके बाद अगर कंपनी ने बोला कि अगर वो अगले दो सालों में जो स्टोर है उनके दस या पंद्रह स्टोर और खोलना चाहती है तो क्या कंपनी ने ऐसा किया। तो उससे आपको ये पता चलेगा कि कंपनी की जो मैनेजमेंट है वो खराब गाइडेंस, मिसलीडिंग गाइडेंस नहीं दे रही है अपने शेयर होल्डर्स को, यानी कि वो जो बोल रही है वो कर भी रही है। तो उसके अलावा सेल्स और प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं, लेकिन उसका इतना बड़ा कोई इम्पैक्ट नहीं है, क्योंकि सेल्स और प्रॉफिट कई बार एक्सटर्नल इन्वायरमेंट पे भी डिपेंड करता है, मैनेजमेंट के हाथ में नहीं होता। लेकिन कैपेसिटी, ऐड करना और प्रोडक्ट लॉन्च करना और कोई स्टोर खोलना, ये सब management के हाथ में है। ये भी हो सकता है कि management कुछ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की वजह से ना कर पाई हो, जैसे कि कोविड आ गया था तो उस समय अगर कोई company स्टोर खोलना चाहती थी तो वो नहीं खोल सकती थी, तो उस सिचुएशन में आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन आप तीन से पाँच साल में जब आप ऐसा देखेंगे तो आपको एक ट्रैक रिकॉर्ड पता चलेगा management का कि क्या management जो बोल रहा है वो कर रहा है कि नहीं, और इससे भी आपको काफ़ी कुछ हेल्प होगी कि management ऑनेस्ट है और केपेबल है कि नहीं। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो आज के वीडियो में हमने बात की कि क्यों management स्टॉक प्राइस और अर्निंग्स को मैनिपुलेट करता है और क्यों, कैसे हम पता लगा सकते हैं कि क्या management डिसऑनेस्ट है या फिर management इनकॉम्पिटेंट है या नहीं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि management, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी company को चलाने में, क्योंकि एक अच्छा management एक अच्छे बिजनेस में आपकी वैल्यू क्रिएट करके देगा, वहीं एक ख़राब management एक अच्छे बिजनेस में भी आपकी वैल्यू क्रिएट नहीं करके देगा। जैसा कि आपने विजय माल्या को देखा, जब उन्होंने लिक्वर बिजनेस में आ, उन्होंने काम किया तो उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स के लिए उतनी वैल्यू क्रिएट करके नहीं दी। वहीं जब उन्होंने उसको बेचा, उसके बाद जो अगली management आई उन्होंने उस बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा वेल्थ क्रिएट करके दी अपने शेयर होल्डर्स के लिए। तो इसलिए management को एनालाइज करना काफ़ी ज़रूरी है। लेकिन इन पॉइंट्स के अलावा भी और काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जिसपे कि management को आप एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन इसका कोई राइट और रॉन्ग आंसर नहीं है, काफ़ी मुश्किल काम है। और धीरे धीरे जैसे जैसे आप Stock Market में और एक्सपीरियंस होंगे और ज़्यादा कंपनीज को एनालाइज करेंगे, आपको खुद समझ आने लग जाएगा कि किस company का management अच्छा है और किस company का management ख़राब है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इन फ्यूचर भी मैं आपके लिए ऐसा बहुत सा अवेलेबल कंटेंट लाता रहूँगा जिससे कि आप सीखेंगे कि कैसे बने एक स्मार्ट इन्वेस्टर। चलिए, बहुत जल्द मुलाकात होगी एक और ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सा ख्याल। धन्यवाद।